नमस्कार दोस्तों, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं virad dubey और जल्दी से जल्दी आप सभी लोग जुड़ जाइए। आधुनिक भारत के इतिहास के क्रम में लगातार आगे बढ़ते हुए आज हम 25वें भाग में पहुंच चुके हैं। ट्वेंटी फिफ्थ पार्ट है ये और इस 25वें भाग में आज हम आंग्ल वर्मा आंग्ल अफगानिस्तान जो संबंध है उसमें जो होने वाले युद्ध हैं उनके ऊपर चर्चा करने वाले हैं, लगातार आगे बढ़ते हुए। तो आप सभी लोग मुझे सबसे पहले तो ये बताएं कि क्या आप तक हमारी आवाज़ ठीक तरह से पहुंच पा रही है या नहीं। जल्दी से जल्दी आप सब लोग मुझे बताइए कि क्या आप सब लोग मेरी आवाज़ ठीक तरीके से पा पा रहे हैं या नहीं। ठीक है, जल्दी से जल्दी बता दें एक बार, फिर हम क्लास आगे शुरू करते हैं। गुड गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग सभी लोगों को, बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए, नमस्कार। तो मुझे बताइए कि आप सब लोग को मेरी आवाज़ सुनाई पड़ रही है? ठीक है, good evening, looking handsome, why so, ऐसा क्यों भाई, रोज नहीं अच्छे लगते हैं? चलिए खैर, आप लोगों का प्यार है, प्यार भरी दृष्टि है जो इस तरीके से आप लोगों को सोचने पर समझने पर विवश कर रही है। चलिए बगैर देर किए हुए आज हम लोग आगे बढ़ते हैं और जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है कि आ, हम लोग यहाँ पर इकाई दो में हैं और लगभग लगभग इकाई दो, मतलब आज शायद इकाई दो का अंतिम दिन है, विदाई है। कल जब हम आपके सामने आएंगे तो अध्याय ये यूनिट दो से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको लेकर के आएंगे और जो उसके उत्तर लेखन से संबंधित चीज़ें हैं उससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस बनेंगे वो सब लेकर के आएंगे, जिसकी आपको प्रैक्टिस करनी होगी। ठीक है, ये लगभग लगभग अंतिम दिन है, तो देखते हैं खत्म हो पाता है आज या नहीं। टेलीग्राम में आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। कल पीडीएफ इसलिए नहीं मिली थी क्योंकि ये जो अफगान संबंध है इसको कंपाइल करके हम एक साथ आपको पीडीएफ देंगे, तो उसके लिए परेशान मत होना। ये लेक्चर 24 और 25 का कॉम्बिनेशन होगा। ठीक है, तो <clears throat> ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। हम virad dubey जीरो वन नाम से आपको तीनों जगहों पर मिल जाएंगे, फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और यूरोपियों के आगमन को हम लोग लेकर के आए हैं सीमावर्ती देशों के संबंध में। आज आज हम पढ़ने वाले हैं आंग्ल आंग्ल अफगान, आंग्ल अफगान संबंध, ठीक है, आंग्ल अफगान संबंध। सभी लोग कॉपी कलम पेंसिल सब लेकर के बैठिएगा ध्यान से। <clears throat> अच्छा, हो सकता है भाई कुछ डिफरेंट होगा। अब कुछ ही समय शेष रह गया हमारे पास में StudyIQ IAS Hindi जो 14 फरवरी बैच से शुरू हुआ था, इस बैच में एडमिशन लेने के लिए कुछ ही समय शेष रह गया है, यानी कि अब 23 फरवरी अंतिम तिथि है और 23 फरवरी होने के लिए अब ज़्यादा समय शेष नहीं रह गया है, लगभग लगभग आज 22 खत्म हो रही है। ठीक है, तो चलिए। अच्छा भाई, ये हैंडसमनेस जो है ये सबको एक साथ समझ में आ रही है आज। आज तो मैंने मतलब आज तो सिंपल मैं शर्ट पहन करके ही आ गया हूँ, तब भी कभी कभी होता है ज़्यादा simple, so simple so handsome, ये ऐसा हो जाता है, शायद वाली फील आपको आ रही होगी। तो विरद लाइव कोड का इस्तेमाल करिएगा भाई, ठीक है। कल तक आप इस कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं, कल तक। कल के बाद ये बैच में एडमिशन नहीं ले पाओगे, इसलिए जल्दी से जल्दी इस कोड का इस्तेमाल करो और एडमिशन ले लो, ठीक है। चलिए बगैर देर किए हुए बढ़ते हैं आगे। आज का पहला जो सत्र है उसको हम हल्का सा रिवीजन करते हुए आगे बढ़ेंगे। जैसे कल की बात करें, सभी लोग तैयार हैं? सभी लोग एकदम अब पढ़ने के लिए तैयार? <clears throat> अच्छा, हमारे साथ ही नोट्स बनाते हैं, ठीक है। हम्म, चलिए, तो सभी लोग तैयार हैं? अब चीजें बोली बताई जाएं, समझाई जाएं, लिखने का कार्यक्रम शुरू हो, पढ़ने का कार्यक्रम शुरू हो, आगे बढ़ने का कार्यक्रम शुरू हो। देखिए, सबसे पहले तो ब्रिटिशर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो अंग्रेजों को अपने साम्राज्य की सुरक्षा और नॉर्थ वेस्ट जो रीजन था, पश्चिमोत्तर जो प्रांत था, उसकी ओर से एक आ, कह सकते हैं कि जो सामरिक जो सीमा थी उसकी समस्या अंग्रेजों के सामने आ चुकी थी। और इसी समस्या के समाधान में अगर हम देखें तो इसी समस्या के समाधान में यदि अगर हम देखें तो अंग्रेजों ने यह समाधान निकाला कि अगर भाई हम अंग्रेजों अगर हम अफगानों से संबंध बना के रखेंगे तो उस संबंध बनाने से हो सकता है कि जो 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 साम्राज्य की सुरक्षा है वो बरकरार रहे। तो कहने का मतलब ये है कि अफगानिस्तान के साथ संबंध बनाना, जैसा कि मैंने कल के लेक्चर में बताया था, ब्रिटिशर्स की एक मजबूरी हो चुकी थी। उसके पीछे कई सारे कारण थे और उन कारणों में मैंने आपको बताया था कि कल आप लोग बाल्कन स्टेट देख करके आइएगा। कल बोला था ना कि बाल्कन स्टेट्स देख करके आइएगा। कितने लोगों ने देखा है? कितने लोगों ने बाल्कन स्टेट को मेरे कहने के बाद नक्शे पे देखा उन जगहों को?
ईमानदारी से बताना, देखो बेमानी मत करना, ईमानदारी से बताइए कि कितने लोगों ने, बफरिंग नहीं हो रही है भाई, क्योंकि यहाँ पर सही चल रहा है, बफरिंग वफरिंग नहीं हो रही है। तो जल्दी से बताइए, ईमानदारी से बताइए कितने लोगों ने कल इस चीज़ को पढ़ा जाकर के बाल्कन स्टेट्स के बारे में। तो मैंने बताया था वहां पर रशिया के लिए समस्या खड़ी हुई, टर्की में रशिया के लिए समस्या खड़ी हुई, तो रशिया जो है वो फारस और अफगानिस्तान की तरफ मुड़ गया। अब फारिस, फारस और अफगानिस्तान में भी अपनी कुछ समस्याएं थीं। शुरुआत में अगर हम अफगानी शासक जमन शाह की बात करें तो जमन शाह एक ऐसा व्यक्ति था, जब भारत में सर जॉन शोर और लॉर्ड वेलेजली का जब समय था तो उस समय जमन शाह ने भारत पर आक्रमण करने का प्रयास किया था, लेकिन सफल नहीं हो पाया था और अंत में जमन शाह जो है वो लुधियाना में अंग्रेजों की ही शरण में रह गया। और उससे पहले अगर हम बात करें तो अफगानों के ऊपर जो है वो नेपोलियन के हमले का खतरा था, बाद में रूसी हमले का खतरा बढ़ गया। तो ये सब अफगानिस्तान की कुछ प्रॉब्लम्स थी जिसके ऊपर हमने कल डिस्कशन किया था। हम्म ठीक है, तो इन सब चीज़ों पर कल हमने डिस्कशन किया था, उसी को मैंने एक छोटा सा पॉइंट करके रिवीजन आपको करा दिया या बता दिया। 1793 के आसपास अगर हम देखें तो तैमूर शाह दुर्रानी जो अफगानिस्तान का शासक हुआ करता था उसकी मृत्यु हुई सत्रह सौ तिरानवे में, और उसके बाद उसके तकरीबन 23 बेटे थे जिनके आपस में आ, शासन के उत्तराधिकार को लेकर के एकदम गृहयुद्ध सा चल पड़ा। और इन्हीं सब परिस्थितियों में अगर हम देखें तो मोहम्मद शाह दुर्रानी ये गद्दी पर बैठा। मोहम्मद शाह दुर्रानी के बाद अगर हम बात करें तो आ, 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 मोहम्मद शाह दुर्रानी के बाद जमन शाह गद्दी पर बैठा था, जिसके बारे में मैंने बताया कि सर जॉन शोर के समय में भारत पर आक्रमण करने वाला था वो। जमन शाह दुर्रानी के बाद अगर हम बात करें तो मोहम्मद शाह गद्दी पर बैठा। मोहम्मद शाह के बाद अगर हम देखें तो मोहम्मद शाह दुर्रानी के बाद शाह सुजा गद्दी पर बैठा, शाह सुजा दुर्रानी। और शाह सुजा दुर्रानी जो है उसके दो शासनकाल हमने कल आपको बताए थे या समझाने का प्रयास किया था। एक शासनकाल हमने 1803 से 1809, हाँ ठीक है, अब यहाँ पे कंसंट्रेट कीजिए, आगे बढ़िए। 1803 से 1809 तक एक शासनकाल बताया था और दूसरा शासनकाल जो है हमने आपको तकरीबन अठारह से 1842 के आसपास तक, जिसमें प्रथम अफगान युद्ध हुए थे, उसमें मैंने आपको समझाने का प्रयास किया था। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जिसके ऊपर हमारा डिस्कशन पहले हो चुका है, जिनके ऊपर हम कल चर्चा कर चुके हैं। ये वो पॉइंट्स थे जिनके ऊपर हमने कल चर्चा की थी, है ना? याद है ना सबको? कुछ खास कठिन पॉइंट नहीं है ये। अभी क्या है कि आ, आ, अगर हम देखें तो जब शाहसुजा गद्दी पर बैठा तो शाहसुजा भी भारत पर आक्रमण करना चाहता था और उसके पहले कार्यकाल की अगर हम बात करें तो उस दौरान जो है वो थोड़ा सा अंग्रेजों के साथ उसके कठिन संबंध हुए, लेकिन बाद में अंग्रेजों की शरण में ही वो भी चला गया। लुधियाना में वो भी जाकर के शरण ले लिया था। 1826 में से लेकर 1826 तक अगर हम कहें तो तमाम सारे अफगानिस्तान के जो अमीर थे वो गद्दी पर बैठते रहे, उतरते रहे, बैठते रहे, उतरते रहे। लेकिन 1826 में अगर हम देखें तो तमाम सारे जो कमजोर अमीर थे उनके, उनके बाद वहां पर गद्दी में दोस्त मोहम्मद जो था वो अफगान सरदारों की अनुमति से जो है वो गद्दी पर बैठा और वहां के मुल्ला ने उसको अमीर जो है वो स्वीकार किया। तो अब हमको यहाँ पर एक पॉइंट ध्यान रखना है 1826 वाला, 1826 वाला, 1826 में दोस्त मोहम्मद, कौन? दोस्त मोहम्मद, इसके बारे में मैंने आप लोगों को बोला था कल, इसके बारे में बताया था, है ना। कुछ चीजें रिकॉल हो रही होंगी, ये सब वाकई अगर देखा जाए तो रिवीजन ही है एक तरीके का। तो दोस्त मोहम्मद जब गद्दी पर बैठा और उसे जब अमीर चुना गया तो ये जो है जब गद्दी पर बैठा तो इसने, इसने जो है अपने राज्य को थोड़ा सुरक्षित करना चाहा। सुरक्षित करना चाहा जरूर, लेकिन इसके राज्य में भी अपनी कुछ समस्याएं थी। मैंने समस्याओं के रूप में आप ये भी देख सकते हैं कि ये इसके, इसने रिप्लेस किया था एक तरीके से अगर देखा जाए तो शाह शुजा को। शाह शुजा यहाँ से भाग करके मैंने बताया कि अंग्रेजों की शरण में चला गया था। शाह शुजा उससे पहले अगर देखें तो रणजीत सिंह के पास गया था। रणजीत सिंह जो पंजाब के राजा थे उनको कोहिनूर हीरा, हीरा भेंट किया था 1831 में उसने। बाद में वो जो है अंग्रेजों की शरण में जाकर के लुधियाना में पेंशनर हो गया। तो ये सब चीजें कल हम लोगों ने डिस्कशन करी थी, इसके ऊपर हमने कल चर्चा करी थी, विस्तृत चर्चा करी थी, शायद आपको अच्छी तरीके से याद भी हो। और ये भी बताया था कि उधर इधर जो अगर हम देखें शाह शुजा जो सहायता लेने के लिए आया था लेकिन अंग्रेजों की शरण में रह गया था, तो उधर दोस्त मोहम्मद जो अफगानिस्तान का शासक बना हुआ था उसके बाद भी समस्याएं कम नहीं थी, जैसे फारस से, जैसे हिरात से, जैसे आ, आ, अगर हम बात करेंगे तो जो आ, काबुल वाला, सॉरी पेशावर वाला जो इलाका है वहां से, क्यों क्यों यहां सबसे पेशावर वगैरह जो है वो रणजीत सिंह के पास में रह गया था। कांधार और हिरात की बात करें तो ये इनके भाइयों के पास में थे, कांधार और हिरात। और कांधार और हिरात जो इनके भाइयों के पास में थे, ये, ये जो कांधार और हिरात भाइयों के पास में थे, इनके ऊपर भी थ्रेटन था, इनके ऊपर भी खतरा था, ठीक है। फारस उधर से दबाव डाल ही रहा था अफगानिस्तान पर, पेशावर जा चुका था इनके हाथ से। अब ये काबुल के शासक बने हुए थे, लेकिन इस काबुल के लिए खतरा बना हुआ था, इस काबुल के लिए खतरा बना हुआ था शाह शुजा। शाह शुजा ये लगातार खतरा हुआ बना, बना हुआ था, जो कि अंग्रेजों की शरण में था। तो इसके पास भी अपनी बहुत सारी समस्याएं थीं जिसके ऊपर हमने कल चर्चा किया था। हाँ, 1809 में 1809 में दोस्त मोहम्मद गद्दी पर बैठा था। 1809 में दोस्त मोहम्मद ने गद्दी से हटाया था शाहसुजा को। शाहसुजा जो है किंग मेकर की तरह वहां पर कार्य कर रहा था। शाहसुजा जो है उसने दोस्त मोहम्मद को वहां से सॉरी दोस्त मोहम्मद ने शाहसुजा को वहां से हटाया था, खुद गद्दी पर एक तरीके से नहीं बैठा। वहां पे गद्दी पर उसको पाने में 1826 तक का समय लग गया, बीच में दूसरे अयोग्य लोग आते जाते रहे। ठीक है, समझ में आई बात? यहां पर क्लियर तो है सबको? अगर ऐसा कल बोला था तो उसको सही कर लो, अगर ऐसा कुछ हुआ था, हो सकता है बोलने में निकल निकल गया हो, लेकिन उसको सही कर लीजिए। बहरहाल अब देखिए, मैंने आपको यह भी बताया था कि 1836 में ऑकलैंड भारत आ गया। 1836 में 1836 में लॉर्ड ऑकलैंड जो है ऑकलैंड जो है वो भारत आया। और लॉर्ड ऑकलैंड जब भारत आया तो उसके पास जो समस्याएं थीं वो ये थी कि किसी भी तरीके से उसको क्या करना है, भारत में अफगानिस्तान के साथ ठीक संबंध स्थापित करके उसे अपने कंट्रोल में लेना है। ये चैलेंज था एक तरीके का। तो 1836 में जब ऑकलैंड की नियुक्ति हुई तो दोस्त मोहम्मद जो है वो अंग्रेजों से दोस्ती करने के लिए तत्पर था। उसने ऑकलैंड का जो है स्वागत किया और स्वागत में बढ़ाई पत, बधाई पत्र एक लिखा और बधाई पत्र लिख करके ऑकलैंड को भेजा। इस बधाई पत्र में वो ऑकलैंड से मित्रता करना चाहता था, लेकिन साथ ही साथ वो मित्रा मित्रता के साथ साथ उसकी अपेक्षा यह भी थी कि अंग्रेज जो हैं उसे उसकी सहायता करें और जो पेशावर जो रणजीत सिंह के पास में है वो पेशावर लेने में मदद करें। तो क्या हुआ, 1836 में ऑकलैंड के आने पर जो दोस्त मोहम्मद है उसने क्या किया, दोस्त मोहम्मद ने मोहम्मद ने स्वागत पत्र लिखा, स्वागत पत्र। और इस स्वागत पत्र में दोस्ती की अपेक्षा करी, एक तो मित्रता की अपेक्षा करी अंग्रेजों से, और दूसरी अपेक्षा जो थी उसकी वो ये थी कि अंग्रेजों का साथ मिले, यानी अंग्रेजी साथ मिले किसके खिलाफ में, ये पेशावर के विरुद्ध में, पेशावर के पेशावर के विरुद्ध। पेशावर के विरुद्ध क्यों अंग्रेजी साथ मिले? क्योंकि वो पेशावर को पाना चाहता था और उस समय पेशावर किसके पास था? राजा रणजीत सिंह के पास। किसके पास था? राजा रणजीत सिंह। इन्होंने जीत लिया था पहले, तो अब ये इन्हीं के पास में था और ये चाहते थे कि अंग्रेज इसकी सहायता करके ये हमको दिला दें। अब ऑकलैंड ने क्या किया, ऑकलैंड ने स्पष्ट इस चीज को मना कर दिया। ऑकलैंड ने निरुत्साही सा उत्तर दिया कि भाई हमारी नीति ये है, हम ये हम हम इस तरीके की नीति रखते हैं या हम इस तरीके की नीति का पालन करते हैं कि भाई कोई हम किसी स्वतंत्र देश जो है उसके आ, मामले में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। इन्होंने जवाब क्या दिया, जवाब दिया जवाब दिया हम स्वतंत्र हम स्वतंत्र राष्ट्रों के मामले में, राष्ट्रों के मामले में हस्तक्षेप नहीं करते, हस्तक्षेप नहीं करते, नहीं करते। तो इसके दो अर्थ हो गए। इसके दो अर्थ किस तरीके से हो गए कि एक तो यह है कि आप अफगानिस्तान हैं, आप स्वतंत्र हैं, हमने आपके ऊपर कोई अधिकार तो कर नहीं रखा है, तो आपके इंटरनल मैटर में हम इंटरफियर नहीं कर सकते, इसलिए हम आपका साथ नहीं देंगे। दूसरा अर्थ यह भी निकाल सकते थे, भाई आप तो स्वतंत्र हैं ना, या तो हमारे अंदर में आइए तब हम आपकी बात माने, दूसरा ये भी अर्थ था। लेकिन इसी तरीके से हाना हाना की बात जो है वो चलती रही और इन्होंने अहस्तक्षेप की नीति एक तरीके से यहां पर जारी रखी। मजबूरन दोस्त मोहम्मद को रशिया की तरफ झुकना पड़ा। ठीक है, समझ में आ रहे हैं पॉइंट्स। रशियन, रशिया की तरफ जो है दोस्त मोहम्मद को मजबूरन जो है वो झुकना पड़ा। सितंबर 1837 में, सितंबर 1837 में ऑकलैंड ने कैप्टन अलेक्जेंडर बर्न्स को काबुल भेजा। तो मैंने आपको बताया था कि अलेक्जेंडर बर्न जो है वो काबुल भेजे गए थे। ठीक है, किसने भेजा था? ऑकलैंड ने। ऑकलैंड ने, ऑकलैंड ने सितंबर 1837 को कैप्टन अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर बर्न को, बर्न्स को काबुल भेजा। कहां भेजा? काबुल भेजा। अब वास्तविक रूप में ये व्यापारिक प्रतिनिधित्व करने गया था, व्यापारिक प्रतिनिधित्व। तो अफगानिस्तान से व्यापार की नीतियों के ऊपर डिस्कशन करने के लिए दूत बना करके इसको भेजा था, लेकिन वास्तविक रूप में ये ऐसा कर नहीं रहा था, या इसका, इसका जो मेन पर्पस था वो ये नहीं था, मेन पर्पस कुछ और था। मेन पर्पस ये था कि वो जो है व्यापारिक नहीं, राजनीतिक मामलों में इंटरफेयर करके देखें, राजनीतिक मामलों में, राजनीतिक मामलों में जांच करे। ठीक है, राजनीतिक मामलों में क्या करे वो, जांच करे। और जब राजनीतिक मामलों में जांच करने की बारी आई तो उसे यही मतलब बात समझ में आई कि भाई आ, वास्तविक रूप में जो दोस्त मोहम्मद है वो ब्रिटिशर्स का साथ चाहता है। अब यहां से दोस्त मोहम्मद के दरबार से बैठे बैठे अलेक्जेंडर बर्न ने ऑकलैंड को एक लेटर लिखा, पत्र लिखा। उसने लिखा कि यहां का जो अमीर है वो, उसके विचार जो हैं वो पूर्णतया अंग्रेजों के पक्ष में है, मतलब वो अंग्रेजों के पक्ष में रहना चाहता है।
ठीक है, वो अंग्रेजों के पक्ष में रहना चाहता है, लेकिन मामला यह है कि अंग्रेज अपने राजनीतिक प्रभाव का प्रयोग करें और रणजीत सिंह से पेशावर उसे दिलाएं। ये काम अगर करेंगे तो जो अमीर है वो अंग्रेजों के पक्ष में जाने के लिए तैयार है। ऐसा उसने इस दौरान भांप लिया और भांप करके ये जो है पत्र लिख करके उसको भेजा। पत्र लिखा, किसको पत्र लिखा इसने? अलेक्जेंडर ये ऑकलैंड को, ऑकलैंड को ये पत्र लिखा इसने। पत्र में क्या लिखा कि अमीर जो है वो अंग्रेजों के पक्ष में है, अमीर अंग्रेजों के, अंग्रेजों के पक्ष में हैं, पक्ष में हैं। तो अमीर जो है वो अंग्रेजों के पक्ष में हैं, इसलिए आप जो है इनसे सहायता, इनको सहायता दे सकते हैं, लेकिन इसकी सहायता की शर्त ये हो रही है कि बशर्ते आप जो है अपना जो राजनीतिक अधिकार है उसका प्रयोग रणजीत सिंह के साथ करिए और रणजीत सिंह से कहिए कि इनका जो, आ, जो ये काबुल है, माफ कीजिएगा, आ, आ, क्या नाम है, अरे कौन सा जगह, पेशावर, पेशावर जो है इसको आप दिला दीजिए इनको वापस। ऑकलैंड अपने ही दूत द्वारा लिखे गए पत्र और उसकी मंशा से संतुष्ट नहीं हुआ और उसने कड़े शब्दों में एक विपरीत पत्र जो है वो लिखा। उसने कड़े शब्दों में, अमीर का मतलब यहां पर होता है, अमीर का मतलब जैसे यहां पे राजा होते हैं ना, वैसे वहां पर अफगान में अमीर होते हैं, शासन के प्रमुख। अमीर का मतलब शासन के प्रमुख। तो पेशावर जो है इसने मांगने का प्रयास किया। ऑकलैंड ने कड़े शब्दों में फिर से उत्तर लिख दिया और कड़े शब्दों में इस बार जो लिखा उसमें एक तो मनाही थी, दूसरा हिदायत थी। कमी और हिदायत क्या थी? देखिए ऐसा हुआ कि दोस्त मोहम्मद जो है वे पेशावर उसके लिए उसने बहुत ही मतलब स्ट्रांग मतलब जोरदार तरीके से कहा। एक शब्द तो ये कहा कि दोस्त मोहम्मद, रिप्लाई क्या आया, रिप्लाई रिप्लाई क्या हुआ पत्र का, उस रिप्लाई में पहला पॉइंट ये था कि दोस्त मोहम्मद, दोस्त मोहम्मद, दोस्त मोहम्मद पेशावर की इच्छा त्याग दें, पेशावर की इच्छा, पेशावर की इच्छा त्याग दें। दोस्त मोहम्मद क्या करें, पेशावर की इच्छा त्याग दें, पहली चीज। दूसरी बात उन्होंने कहा कि काबुल और लाहौर जो है, माफ कीजिएगा, काबुल और लाहौर, लाहौर के बीच शांति बनी रहे, शांति बनी रहे, इसके लिए भारत सरकार है, इसके लिए भारत सरकार कार्यरत है।
कार्यरत है। और तीसरी बात उसने लिखी कि जो मैंने ये इनकार लिखा है, इस इनकार से नाराज होकर नाराज होकर होकर दोस्त मोहम्मद को, दोस्त मोहम्मद को, दोस्त मोहम्मद को इनकार से नाराज होकर दोस्त मोहम्मद को किसी और शक्ति से, किसी और शक्ति से शक्ति से संबंध स्थापित नहीं करने चाहिए, स्थापित नहीं करने करने चाहिए। ये हिदायत भी दी। अब बात को समझिए जरा, यहां पर क्या लिखा गया, क्या कहा गया, क्या कहा जा रहा है, उसको जरा समझिए। इन्होंने ऑकलैंड ने भेजा कि यार देखो जाकर के वहां चल क्या रहा है, तो ये देखने गया अलेक्जेंडर बर्न। अलेक्जेंडर बर्न ने जो देखा वो ये देखा कि अमीर जो हैं वो अंग्रेजों के पक्ष में आना चाहते हैं, लेकिन बदले में ये चाहते हैं कि अंग्रेज जो हैं वो राजा रणजीत सिंह से जो पेशावर है वो दिलवा दें इनको। इन्होंने रिप्लाई लिखा कि देखो ऐसा है दोस्त मोहम्मद, तुम ख्वाब मत देखो ये सब, हम ऐसा करके रणजीत सिंह से ऐसा कर, कुछ भी कहने वाले नहीं है और तुमको पेशावर नहीं मिलने वाला है, पहली चीज। दूसरी चीज, और कुछ भी ऐसा कदम मत उठाना कि लाहौर और काबुल के बीच में किसी प्रकार की दिक्कत आए, क्योंकि मीडिएटर हम हैं और हम हमेशा चाहते हैं कि दोनों लोगों के बीच में शांति बनी रहे। और हमारे इस इनकार से नाराज होकर तुम रशिया वशिया तरफ तरफ ना चले जाना, नाराज होकर के किसी दूसरे से संधि उंधी ना करने लगना। ये सारी चीजें जो हैं लिख करके भेजी। लेकिन अब दोस्त मोहम्मद करता तो क्या करता, निराश हो गया। वैसे तो चुपचाप बैठा नहीं रहेगा, वो भी निराश हो गया। निराश दोस्त मोहम्मद ने अब वास्तविक रूप में अपना रुख जो है वो आ, रशिया की ओर करना शुरू किया। और इसी बीच रशिया से एक दूत आया। रशिया से जो दूत आया उसका नाम था कैप्टन विक्टेविच। क्या नाम था उसका? कैप्टन विक्टेविच। कुछ और भी प्रोनाउंसिएशन हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। कैप्टन विक्टेविच ये रूसी दूत था, रूसी दूत अफगान अमीर से मिलने के लिए गया, अफगान अमीर से मिलने आया, मिलने आया। अब जरा देखिए कंडीशंस क्या बन रही हैं, कंडीशंस को जरा ध्यान से समझिए। आप यहां पर दोस्त मोहम्मद जो है वो शासक बना हुआ है, वो उसको इस तरीके का खतरा महसूस हो रहा है। वो पेशावर, पेशावर को फिलहाल चाहता है, काबुल का प्रोटेक्शन चाहता है। 1836 में ऑकलैंड आ गया है। ऑकलैंड का उसने स्वागत किया है, इसलिए स्वागत किया है कि हम तुम्हारे से दोस्त बने रहें, साथ ही साथ इस दोस्ती के बदले में आप हमसे पेशा, हमको पेशावर दिलवा दीजिए रणजीत सिंह से कहलवा करके। इन्होंने आते ही दोस्ती तो स्वीकार करी, लेकिन मना कर दिया कि भाई हम स्वतंत्र राज्यों के मामले में हस्तक्षेप नहीं करते हैं। जवाब दे दिया इन्होंने। और जब जवाब दे दिया तो क्या हुआ कि आ, आ, वो जो आ, मतलब जो दोस्त मोहम्मद था वो निराश हुआ। कुछ समय बाद ऑकलैंड को लगा कि कहीं रशिया इस बात का फायदा ना उठाए, इसलिए ऑकलैंड ने अलेक्जेंडर बर्न को व्यापारिक दूत बना करके भेजा। लेकिन उस व्यापारिक दूत ने यहाँ की राजनीतिक स्थिति को भांपते हुए ऑकलैंड को पत्र लिखा, जिसके जवाब में ऑकलैंड ने कड़े शब्दों में आलोचना कर दी। ठीक है, अब जब यहां पर इस तरीके से आलोचना कर दी तो उसी बीच एक घटना घटित हुई कि जे कैप्टन विक्टोविच जो है ये रूसी रशियन राजदूत था और ये इनके दरबार में आ पहुंचा, ये इनके दरबार में आ गया। और जब ये इनके दरबार में आया तो अब दोस्त मोहम्मद ने इसका जोरदार स्वागत किया। दोस्त मोहम्मद ने क्या किया इनका? दोस्त मोहम्मद ने स्वागत किया। दोस्त मोहम्मद ने दोस्त मोहम्मद ने स्वागत किया। ठीक, अब ये जो दोस्त मोहम्मद हैं इन्होंने जब स्वागत किया तो इससे जो है हालत खराब हो गई ऑकलैंड की। ऑकलैंड सोचने लगा कि बताओ मना किया तब भी ये यहां पर रिश्ते रख रहे हैं। और इस तरीके से जब यहां पर रशियन राजदूत आ गया तो जो अमेरिकन दूत जो था बर्न, वो यहां से वापस चला गया। तो अमेरिकन दूत बर्न के होने का कोई फायदा नहीं हुआ, कामयाबी नहीं मिली। फाइनली 1838 में वो यहां से वापस लौट गया भारत। 1838 में भारत लौट गया और उधर यहां पे जो प्रॉब्लम थी वो थोड़ी ज्यादा बढ़ गई। कौन सी प्रॉब्लम? इधर वाली प्रॉब्लम। फारस ने हेरात के ऊपर आक्रमण कर दिया। अब ये सब चीजें ही तो दोस्त मोहम्मद की परेशानी का कारण है। थोड़ा मिक्सचर यहां पर ज्यादा है। ये इधर अपनी अपनी हालत किसी तरह सही करने का प्रयास कर रहा है, कभी अंग्रेजों के साथ तो कभी रशिया के साथ, और इसी बीच फारस ने हेरात पे और आक्रमण कर दिया। अब वो और परेशान है। रशिया साथ, अंग्रेज साथ दे नहीं रहे हैं, रशिया से बात अभी बनी नहीं है, और इधर फारस पर जो है वो क्या हो गया है, आक्रमण हो गया है। फारस पर जो है क्या हो गया, इधर आक्रमण हो गया है। तो अब बताइए अब क्या करे दोस्त मोहम्मद? बताइए आप लोगों के मन में क्या जा रहा है विचार? इस समय दोस्त मोहम्मद ने क्या किया होगा?
तो बेचारा दोस्त मोहम्मद जो है वो किंग कर्तव्य विमूढ़ हो गया। फिर ऑकलैंड ने थोड़ा सा दिमाग लगाया। ऑकलैंड सोचा कि अब रशियन राजदूत आया है, हमने मना कर दिया तो निश्चित रूप से रशिया की बात ये मान जाएगा। इसी वजह से इससे पहले कि कोई संधि होती, अभी संधि हुई नहीं थी, रशियन राजदूत आया था इनसे मिलने विक्टेविच, लेकिन कोई संधि नहीं हुई थी आपस में। लेकिन ऑकलैंड ने खतरा को जो है वो भांप लिया था। तो उसने सोचा कि अब क्या रास्ता है मेरे पास, अब तो रास्ता यह है कि या तो अफगानिस्तान को भूल जाओ या तो एनी हाउ अफगानिस्तान में दोस्त मोहम्मद की जगह किसी और को बैठाया जाए और ऐसे व्यक्ति को बैठाया जाए जो हमारी बात सुने। और तुरंत दिमाग में बात आई शाहशुजा की कि शाहशुजा तो लुधियाना में बैठा है और शाहशुजा तो चाहता था कि उसे काबुल मिले। अब यहां पर ऑकलैंड जो है वो शाहशुजा को लेकर के रणजीत सिंह के साथ में एक संधि करता है। कौन कौन लोग संधि करते हैं? अंग्रेजों की तरफ से एक संधि होती है जो कि ऑकलैंड है। दूसरा शाहशुजा, शाहशुजा जो इन्हीं का नुमाइंदा बना बैठा है, आ, क्या नाम है, पंजाब में ही, लुधियाना में। और तीसरा पेशावर, माफ कीजिएगा, तीसरा जो है राजा रणजीत सिंह, जिनके पास में पेशावर है, जिनके पास में पेशावर है अब, वो रणजीत सिंह, रणजीत सिंह। इन तीनों की आपस में संधि हुई। इन तीनों की आपस में जो संधि हुई उसको बोला गया त्रिदलीय संधि। तीन दल थे ना इसमें, त्रिदलीय संधि हुई। और इस त्रिदलीय संधि के बाद जो अफगान शासक दोस्त मोहम्मद है उसके ऊपर हमला हो गया, आक्रमण हो गया। 1838 में यह संधि हुई, 1838 में आपस में इन तीनों ने आपस में संधि करी। और इसी संधि के अनुसार ही शाहशुजा ने क्या किया, अफगानिस्तान पर, अफगानिस्तान पर हमला किया। अब वास्तविक रूप में हमला ब्रिटिशर्स का था, लेकिन ब्रिटिशर्स इसमें सामने नहीं थे, ब्रिटिशर्स थे पर्दे के पीछे। अंग्रेजों ने इनको धन दिया, दौलत दी, जाओ लड़ो। इन्होंने सेना दी, जाओ लड़ो। और ये लड़ने पहुंच गए और वहां पर दोस्त मोहम्मद को हटा करके स्वयं गद्दी पर बैठ गए। ये युद्ध हुआ। अठारह में यह हमला किया गया, 1839 में हमला हुआ अठारह में।
और इस हमले में काफी मतलब लड़ाई झगड़े हुए आपस में। फाइनली अंततः जो है 1840 में शाह शुजा जो है वो काबुल का राजा बन गया। इस युद्ध के बाद 1840 में अंततः, अंततः 1840 में शाह शुजा, शाह शुजा काबुल का, काबुल का शासक बन गया अंग्रेजों की सहायता से। और इसमें, इसमें जो है शाह शुजा ने एक बात एक्सेप्ट करी। इस संधि में शाह शुजा ने भी एक बात एक्सेप्ट करी। शाह शुजा ने एक्सेप्ट ये करी कि जब हम राजा बनेंगे, जो कि बन गया 1840 में, तो इसने कहा कि जब हम राजा बनेंगे तो हमारी जो भी विदेश नीति होगी, जो भी हमारी विदेश नीति रहेगी, उस विदेश नीति में हम हमेशा मशवरा करेंगे, मंत्रणा करेंगे, मंत्रणा करेंगे। ठीक है, मंत्रणा करेंगे। किससे मंत्रणा करेंगे? दो लोगों से, दो लोगों से मंत्रणा करेंगे, अंग्रेजों से, अंग्रेजों से और रणजीत सिंह से, रणजीत सिंह से। इन दोनों से मंत्रणा करके ही हम आगे कोई विदेश नीति का पालन करेंगे। अब ऐसा लगा कि शायद जो है ऑकलैंड सफल हो गया है और मामला जो है वो बन गया, काम बन गया है, ऐसा लगा। पर लगने से क्या होता है, वचन तो दे दिया था इसने। लेकिन शाह शुजा को अफगान की जनता कबूल तो करती, अफगान की जनता शाह शुजा को कबूल ही नहीं करी। अफगान की जनता ने विद्रोह कर दिया और विद्रोह का नेतृत्व किया अकबर खां ने। ठीक है, अकबर खां के नेतृत्व में, अकबर खां के नेतृत्व में, नेतृत्व में, अकबर खां के नेतृत्व में क्या हुआ? अफगानी जनता ने, अफगानी जनता ने विद्रोह कर दिया। और जब ये विद्रोह किया, अब ये कौन है? ये कौन है? अकबर खान। ये बेटा है, किसका बेटा है? दोस्त मोहम्मद का, दोस्त मोहम्मद का। ठीक है, तो दोस्त मोहम्मद का बेटा है अकबर खान, इसके नेतृत्व में अफगानी जनता ने वहां पर विद्रोह कर दिया। और जब अफगानी जनता ने यहां पर विद्रोह किया तो वह बहुत भीषण विद्रोह हुआ एक तरीके से। देखिए, दोस्त मोहम्मद जो है <clears throat> अंग्रेजी सेना, मतलब अगर हम देखें तो ये जो व्यक्ति था शाह शुजा जो था ये वहां पर केवल अंग्रेजी सेना के दम पर ही राजा बना था, और जब तक अंग्रेजी सेना थी तभी तक वहां पर राजा जबरदस्ती बने रह सकता था, क्योंकि जनता ने विद्रोह कर दिया था तो उसको राजा मानने से इनकार कर दिया था शाह शुजा को लोगों ने। लेकिन फिर भी वो बना रहा और इधर युद्ध चलते रहे। कुछ समय बाद ऑकलैंड ने अपनी थोड़ी सेना वापस बुला ली, लेकिन उसकी सेना का एक दल जो है वो अफगानिस्तान में रहा, जिसका नेतृत्व जो है जनरल एल्फिंस्टन ने किया। ठीक है, कुछ समय बाद, कुछ समय बाद जब विद्रोह हुआ तो कुछ समय बाद ऑकलैंड ने, ऑकलैंड ने सेना वापस बुला ली, सेना वापस बुला ली। और जब सेना वापस बुला ली तो यहां पर एक टुकड़ी रह गई, एक टुकड़ी अफगानिस्तान में एक टुकड़ी रह गई जो, जो शाह शुजा की जो है थोड़ी सहायता करेगी, रक्षा करेगी, उसका साथ देगी। और उसका नेतृत्व कर रहा था जनरल एल्फिंस्टन, जनरल एल्फिंस्टन। ठीक है, तो जनरल एल्फिंस्टन जो थे इनके नेतृत्व में एक सेना वहां रह गई काबुल में। विद्रोह जारी था, अफगानियों का विद्रोह तेजी से और बढ़ गया। और जब अफगानियों का तेजी से विद्रोह और बढ़ गया तो नवंबर 1841 में, ध्यान रखेंगे, नवंबर 1841 में विद्रोह थोड़ा ज्यादा बढ़ गया। और अलेक्जेंडर बर्न जो था, अलेक्जेंडर बर्न जो था उसकी हत्या कर दी गई। अलेक्जेंडर बर्न जो पहले दूत बनकर के आया था, ये युद्ध के समय में दोबारा आ गया था, इसकी जो है अफगानियों ने हत्या कर दी। और जब अफगानियों ने हत्या कर दी तो कुछ ही समय बाद 1841 में एक और कमांडर था जिसका नाम था आ, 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 मैकनॉटन। एक और कमांडर था मैकनॉटन। इस मैकनॉटन के साथ में अफगानी संधि हुई। अफगानियों ने, अफगानियों ने संधि करी। ये मैकनॉटन के समय की बात हो रही है। एक और मतलब गवर्नर था ये ब्रिटिश। अब इसने जो संधि करी है वो अफगानियों से करी है। अफगानियों से मतलब दोस्त मोहम्मद का बेटा जो अकबर खान है उसके साथ में, अकबर खान, अकबर खान के साथ में संधि हुई। और ये जो संधि हुई ना, ये बेहद अपमानजनक संधि हुई, अपमानजनक अपमानजनक संधि हुई। इसमें संधि अपमानजनक किसके लिए थी? अंग्रेजों के लिए, मैकनॉटन के लिए। अपमानजनक संधि ये थी कि भाई साहब तुरंत आप यहां पर खाली कर दीजिए काबुल, बिल्कुल तत्काल, तत्काल प्रभाव से खाली कर दीजिए और हस्ताक्षर करिए कि खाली करके जा रहे हैं, हथियार छोड़ के जा रहे हैं, अफगानिस्तान छोड़ करके जा रहे हैं, हथियार और अफगानिस्तान सब छोड़ करके जाने के लिए यह अपमानजनक संधि जो है इनको करने के लिए कह दिया गया। और मैकनॉटन बेचारा करता क्या, उसे इस संधि पर हस्ताक्षर करने पड़े। संधि में कुछ और बातें भी कही गई, ऐसा नहीं कि केवल यही कहा गया कि अफगानिस्तान छोड़ के चले जाओ, कुछ और बातें भी संधि में रखी गई। जैसे दोस्त मोहम्मद को, जिसको पहले कैद कर लिया गया था, जिसको हटा करके जो शाह शुजा है वो शासक बना था, संधि में कहा गया कि हथियार और अफगानिस्तान, अफगानिस्तान छोड़कर अंग्रेज यहां से जाएं, ठीक है। दूसरा कहा गया दोस्त मोहम्मद की रिहाई की जाए, दोस्त मोहम्मद को रिहा करें। तीसरा कहा गया कि अगर चाहो तो तुम्हारे साथ में ये जो शाह शुजा है इसको वापस ले जा सकते हो, ये चाहे तो यहां रह ले लेकिन राजा के रूप में नहीं रहेगा, लेकिन अगर अंग्रेजी सेना के साथ में वापस जाना चाहता है तो चला जाए। शाह शुजा, शाह शुजा अंग्रेजों के साथ, अंग्रेजों के साथ वापस जाना चाहें, वापस जाना चाहें तो जाएं, वापस जाना चाहें तो जाएं, छोड़ दे रहा हूं जिंदा, लेकिन दोबारा ना आए। अब ये सब बातें मान ली थी, उसके बावजूद भी इतने क्रोधित थे ये सारे के सारे लोग कि इन्होंने 23 दिसंबर 1841 को मैकनॉटन की भी हत्या कर दी, मैकनॉटन की हत्या कर दी। मतलब पूरी तरीके से हावी हो गए अंग्रेजों के ऊपर, मैकनॉटन की भी हत्या कर दी एकदम। और ये सारे जो कमांडर्स थे किसके नेतृत्व में थे? ये सारे के सारे कमांडर जो हैं वो एल्फिंस्टन के नेतृत्व में थे, मैंने बताया था अभी। आगे चल करके अंततः जो है काबुल से सेनाएं वापस हुई। काबुल से उन्नीस, 1842 में सेनाएं वापस होने लगी।
और जब ये सेनाएँ वापस होने लगी तब भी अफगानी रुके नहीं, उन्हें अभी भी क्रोध से भरपूर देखा गया और उन्होंने 1842 में 1842 में एल्फिंस्टन की भी हत्या कर दी। एल्फिंस्टन की भी हत्या हो गई और इसकी हत्या के साथ साथ तकरीबन बयालीस पैंतालीस सौ सैनिक और तकरीबन 1200 जो सेना अनुचर के जो लोग थे वो सब मारे गए, भयंकर तरीके से, भयंकर तरीके से सब मारे गए। और इतना ही नहीं, 1842 में शाह शुजा भी मार डाला गया। शाह शुजा जो था ये भी क्या कर दिया गया, मार डाला गया। मत हटो गद्दी से, सीधा जीवन से ही हटा देंगे। तो इसका कार्यकाल जो है यहां पर क्या हो गया, खत्म हो गया। यही था आपका प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध, यही था आपका प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध। अब मुझे बताइए कि इस प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध में किसी को कुछ मिला? जब युद्ध हार जाते थे तब भी उनके पास शक्ति रहती थी दोस्त मोहम्मद के बेटे। नहीं, ऐसा नहीं है कि देखिए भाई, दोस्त मोहम्मद तो अंग्रेजों, शाह शुजा तो अंग्रेजों की सहायता से गद्दी पर बैठा था। शासक शासन करेगा किस पे? जनता पे। जनता जो थी वो दोस्त मोहम्मद के पक्ष में थी। दोस्त मोहम्मद को कैद कर लिया था तो दोस्त मोहम्मद की जगह उसका बेटा था। तो देश की जो जनता थी, दरबार के जो दूसरे लोग थे, भाई आप राजा की गद्दी पे ही तो बैठ गए हो, दरबारियों को थोड़ी नहीं अपने पक्ष में ले लिया है। तो उन्होंने क्या किया कि जो है विद्रोह कर दिया कि हमें नहीं चाहिए ये राजा, हमें हमारा ही राजा चाहिए, अंग्रेजों के खिलाफ। और अंग्रेजों की सहायता से ये शाह शुजा गद्दी पर बैठा था, तो अंग्रेजों के विरुद्ध भी विद्रोह हुआ और जबरदस्त विद्रोह हुआ। ठीक है, आर्टिकल के बारे में हम कुछ नहीं बताएंगे अभी, आर्टिकल के बारे में बाद में, हिस्ट्री के बारे में जो पूछना वो पूछिए। ठीक है, तो ये था आपका। अब इससे फायदा क्या हुआ? अंग्रेजों को कोई फायदा नहीं हुआ। ऑकलैंड की ये विदेश नीति बिल्कुल बेकार साबित हुई। अंग्रेजों को धन और जन की बहुत लंबी चौड़ी हानि हुई। सीमा पर वर्चस्व नहीं मिला, कतई नहीं मिला, बिल्कुल नहीं मिला। ठीक है, अफगानिस्तान अंपायर किलर थे एक तरीके से, हाँ ठीक है थे। अब कंडीशन भी तो बनाई गई थी ऐसी, क्या किया जाए, जबरदस्ती छेड़ रहे थे अंग्रेज उनको, तो क्या करें। तो ये हुआ। अब हम चलते हैं द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध की तरफ। द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध। तो प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध में तो हुआ बड़ा भारी नुकसान ब्रिटिशर्स को, अंग्रेजों को। दूसरा आंग्ल अफगान युद्ध जो है 1878 से 1880 के बीच में हुआ, 78 टू 80 के बीच में। अब 42 से बहुत आगे आ जाइए, सर जब पेशावर अगर सौंप दिया गया तो पावर तो मिल गई थी, तो फिर कुछ भी कर सकते थे अंग्रेजों को। पेशावर किसको मिल गया था? पेशावर नहीं मिल गया था किसी को भाई, पेशावर किसी को नहीं मिला था, ये काबुल का शासक बना दिया गया था। पेशावर तो दोस्त मोहम्मद चाह रहा था, और, और जो ये जो थे शाह सुजा, ये तो केवल गद्दी चाह रहे थे काबुल की, मुझे मिल जाए, पेशावर रखे रहो तुम, हमें इससे मतलब नहीं है। पेशावर नहीं मिला था यहाँ पे बेटा। हाँ, treaty of Gandamak के बारे में बात करेंगे। अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो चुकी है अभी पहले ही। तो पहले देखिए द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध, यहाँ बुरी तरीके से अंग्रेज पराजित हो चुके हैं बयालीस में, बुरी तरीके से पराजित हो चुके हैं। अब ऐसा हुआ कि इस बीच दोस्त मोहम्मद की भी मृत्यु हो चुकी है, अब अठहत्तर का समय आ चुका है, दोस्त मोहम्मद भी मर चुके हैं, ठीक है। दोस्त मोहम्मद की मृत्यु हो गई तो उसके बाद उनके भी सोलह बेटे थे, उनके सोलह बेटों में आपस में जंग हो गई जैसे पहले हुई थी। तो उस समय लॉर्ड लॉरेंस जो है वो भारत का गवर्नर जनरल था। लॉर्ड लॉरेंस, लॉरेंस जो है ये क्या था उस समय, भारत का गवर्नर जनरल था, जिस समय द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध की तैयारियाँ हो रही हैं, होने वाली हैं। लेकिन ऐसा था कि इसकी जो नीति थी ना, ये बिल्कुल अहस्तक्षेप की नीति थी, ये बिल्कुल इंटरफियर नहीं करता था। इसने क्या किया कि दोस्त मोहम्मद की मृत्यु के बाद उसके जो जो बेटे शासक बनते चले गए, सबको ये अफगानिस्तान का शासक एक्सेप्ट करता चला गया। हमें सारे शासक कबूल हैं, हमें नहीं किसी से पंगा लेना है, अफगानियों से पंगा नहीं लेना है, ऐसा उन्होंने कह दिया। अब इसके समय बहुत सारे अफगानी शासक बार बार बैठे, बार बार आए, बार बार गए। जैसे अठारह सौ चौंसठ में शेर अली, अठारह सौ चौंसठ में शेर अली जो है ये गद्दी पर बैठा। अंग्रेजों ने कहा तथास्तु, तुम ही शासक हो। अठारह सौ छियासठ में अफगल, अफजल खान गद्दी पर बैठ गया, अफजल खान गद्दी पर बैठा। अंग्रेजों ने कहा तथास्तु, तू ही राजा बन जा, जा भाई, मुझे कुछ नहीं करना है। अठारह सौ सड़सठ में आजिम खान गद्दी पर बैठ गया, आजिम खान। अंग्रेजों ने कहा ठीक है भाई, अफगानिस्तान के राजा तुम ही हो, इनको भी तथास्तु कह दिया। अठारह सौ अड़सठ में फिर से शेर अली जो है, शेर अली जो है ये फिर से शासक बन गया। अंग्रेजों ने कहा फिर से स्वागत है तुम्हारा। मतलब अफगानिस्तान में राजा बनने के ऊपर किसी प्रकार का इंटरफियर अंग्रेजों ने करना बंद कर दिया, जो अभी तक कर रहे थे इस युद्ध के बाद में, बंद कर दिया।
अब लॉरेंस के जाने के बाद लॉर्ड मेयो गवर्नर जनरल बना। लॉरेंस के बाद लॉर्ड मेयो ये गवर्नर जनरल बने, ये गवर्नर जनरल बनकर, बन करके भारत आए। 1872 से 76 तक ये रहे, 1872 से लेकर के 76 तक ये गवर्नर जनरल बने रहे। और इन्होंने भी लॉरेंस की ही नीति का पालन किया कि ठीक है भाई, जो राजा बनाओगे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो इन्होंने भी एक्सेप्शंस जो है वो आगे रखी। आ, नहीं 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 नहीं, लॉर्ड मेयो नहीं आया। लॉर्ड मेयो के पहले लॉर्ड, थोड़ा सा कंफ्यूजन, लॉर्ड ब्रुक आए। यस यस, लॉर्ड ब्रुक आए। आ, लॉरेंस, लॉरेंस के बाद लॉर्ड ब्रुक का जो काल, कार्यकाल है वो 72 से 76 का है। तो लॉर्ड मेयो का 72 से 76, लॉर्ड मेयो का कार्यकाल 1872 में खत्म हुआ। 1872 में लॉर्ड मेयो का कार्यकाल खत्म हुआ। ये थोड़ा सा सही कर लीजिएगा, यहां पर थोड़ा सा गलत हो गया था, अभी इसको मैं सही कर दे रहा हूं, ये थोड़ी सी गलती हो गई, इसको सही कर लीजिएगा। लॉर्ड मेयो का कार्यकाल जो है वो 1872 में खत्म हुआ और लॉर्ड मेयो के बाद, लॉर्ड मेयो ने भी लॉरेंस की नीति का पालन किया, लेकिन लॉर्ड मेयो के बाद में जो, जो गवर्नर जनरल बनकर के भारत आया वो नॉर्थ ब्रुक था। वो कौन था? नॉर्थ ब्रुक। और जो नॉर्थ ब्रुक थे इन्होंने गवर्नर जनरल के, के मतलब अपने कार्यकाल के दौरान में, मतलब सत्रह सौ, अठारह सौ छिहत्तर तक ही रहे, 1876 तक। तो इन्होंने भी जो है नॉर्थ ब्रुक जो थे, इन्होंने भी कोई खास मतलब चेंजेस नहीं किए। इनके दौरान एक घटना जरूर घटित हुई, लॉर्ड ब्रुक के दौरान एक घटना जरूर घटित हुई। ये जो शेर अली है ना, ये जो शेर अली है, ये शेर अली, इनका स्वागत करने अपने प्रतिनिधियों को भेजा इसने, प्रतिनिधियों को शेर अली ने, शेर अली ने ब्रुक का स्वागत करने के लिए, ब्रुक का स्वागत करने शिमला भेजा। शिमला में इसके स्वागत में लोग गए कि ठीक है, अच्छा हुआ आप गवर्नर जनरल बनकर के आए, तो इनका जो है स्वागत किया गया वहां पर। और इसी स्वागत में, इसी स्वागत में ब्रुक से इन्होंने सहायता मांगी, सहायता मांगी। ठीक है, किसके खिलाफ? रूस के खिलाफ, रूस के विरुद्ध।
तो शेर अली ने जब लॉर्ड ब्रुक से, अफगानिस्तान ने जब लॉर्ड ब्रुक से रशिया के खिलाफ सहायता मांगी तो लॉर्ड ब्रुक ने भी क्या कर दिया? अस्वीकार कर दिया, अस्वीकार। ठीक है, स्वागत तो एक्सेप्ट किया लेकिन सहायता का जो मसला था उसको उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया। हम भाई सहायता नहीं कर पाएंगे, ये हमसे नहीं हो पाएगा, ये उन्होंने कहा। अब इसके बाद अगर देखेंगे तो 1776 में गवर्नर जनरल फिर चेंज हो गए। 1776 में गवर्नर जनरल जो है वो फिर चेंज हो गए सेवनटीन सेवेंटी, 1876 में, 1876 में। 1876 में गवर्नर जनरल फिर बदल गए। नॉर्थ, लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक जो था, लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक जो था, इनकी जगह पर लॉर्ड लिटन आ गए। कौन आ गए? लॉर्ड लिटन। और जब लॉर्ड लिटन आए सेवनटीन, 1876 में, तो इन्होंने जो अभी तक नीतियां लोग अपना रहे थे, जिसको बोल सकते हैं दोस्ती करना है लेकिन सहायता नहीं करनी है, इस नीति को बोला जाता था कुशल अकर्मण्यता की नीति। यही नीति का पालन पीछे मैंने आपको दिखाया कि सारे राज, सारे गवर्नर जनरल कर रहे थे। तो इसने इस नीति का पालन नहीं किया, इसने पालन किया अग्रगामी नीति का, अग्रगामी नीति का पालन। और इसके बारे में हमने कल बताया है आपको। अग्रगामी नीति का पालन उसने इसलिए किया, इसने दिमाग लगाया कि यार एक तरफ रशिया है, एक तरफ ब्रिटेन है, ये दो मजबूत राष्ट्र हैं, बीच में अफगानिस्तान है, तो क्यों ना अफगानिस्तान को अपनी तरफ मिला लें। दो लोहे जैसे साम्राज्य, इनके बीच में मिट्टी का पतीला क्या कर रहा है, इसको दबा देते हैं, अपनी तरफ कर लेते हैं, तो कर लिया। ठीक है, तो ये जो अग्रगामी नीति है लॉर्ड लिटन की, इसी के कारण जो है द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध होगा। तो द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध का एक कारण तो ये हो गया लॉर्ड लिटन की अग्रगामी नीति का पालन करना। दूसरा, 21 नवंबर 1878 को लिटन ने युद्ध की घोषणा कर दी। 21 नवंबर 1878 को युद्ध घोषित कर दिया इसने, घोषित कर दिया, युद्ध की घोषणा कर दी लॉर्ड लिटन ने। अब शेर अली भाग गया। शेर अली जो अभी सहायता मांग रहा था पहले के गवर्नर जनरल से, वही शेर अली जो है, शेर अली जो है ये भाग गया। और भागा कहां? रशिया की एक तुर्कमेनिस्तान एक जगह पड़ती थी, वहां चला गया, तुर्किस्तान, रशिया के तुर्किस्तान में, रूस के तुर्किस्तान में चला गया, तुर्किस्तान में शेर अली जो है रूस के तुर्किस्तान में चला गया 1879 में, और यहीं पर इसकी क्या हो गई, डेथ हो गई, यहीं मृत्यु हो गई।
और इसके बाद इसका जो बेटा था, शेर अली का बेटा, जिसका नाम था याकूब खान, याकूब खान, इस याकूब खान को अफगानिस्तान का, अफगानिस्तान का अमीर बनाया गया। और ये अमीर किसने बना दिया? अंग्रेजों ने। अब जल्दी से दिमाग पर जोर डालो कि अंग्रेजों ने जब इस बार सेकंड युद्ध जीत लिया और याकूब खान को अफगानिस्तान की जब गद्दी दे दी, अमीर जब अंग्रेजों की सहायता से ये बन गया, तो स्वाभाविक सी बात यह है कि कुछ संधि हुई होगी। और ये जो संधि हुई, इसी संधि को बोला गया Gandamak की संधि। इसी संधि को क्या बोला गया? Gandamak की संधि। ठीक, तो Gandamak की संधि जो है ये द्वितीय युद्ध के दौरान हुई, Gandamak की संधि। अब ये Gandamak की संधि हुई यहां पर, ठीक है। अब ये Gandamak की संधि यहां पर हमको देखने को मिलेगी। इस Gandamak की संधि के बारे में हमको थोड़ा सा ध्यान रखना है। Gandamak की संधि हुई, उसमें पहली शर्त, याकूब ने यह स्वीकार किया कि काबुल में एक ब्रिटिश रेजिडेंट रखा जाएगा। काबुल में, काबुल में एक क्या रखा जाए? ब्रिटिश रेजिडेंट रखा जाए, ब्रिटिश रेजिडेंट, ब्रिटिश रेजिडेंट रखा जाए। और ना फिर ब्रिटिश रेजिडेंट रखा जाए, बल्कि दूसरी जो जगहें हैं काबुल की, अ, अ, अफगानिस्तान की, जैसे हेरात वगैरह और दूसरी जगह जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जगहें हैं, वहां सब जगहों पर ब्रिटिश रेजिडेंट रखे जाएंगे। याकूब ने कहा स्वीकार है, क्या कर तक, कर, क्या कर सकता था, पिता भाग गए थे, ये मजबूरी में बनाए गए थे। उसके बाद यह कहा गया कि अफगानिस्तान की विदेश नीति पर, अफगानिस्तान की, अफगानिस्तान की विदेश नीति पर, विदेश नीति पर अंग्रेजों का नियंत्रण रहेगा, अंग्रेजों का नियंत्रण रहेगा। इन्होंने कहा तथास्तु, रख लीजिए नियंत्रण, कोई दिक्कत नहीं है, राजा बने रहने दीजिए। अंग्रेजों ने एक और संधि रखी जिसमें कुर्रम, कुर्रम जो है ये, अ, अफगानिस्तान में एक दर्रा है। इसी के तरीके से पिशनी या मिशनी, कहीं कहीं लिखा रहता है मिशनी, मिशनी दर्रा, कुर्रम दर्रा, ये दोनों दर्रे हैं। इस पर नियंत्रण किसका होगा? इस पर नियंत्रण होगा अंग्रेजों का, अंग्रेजों का नियंत्रण होगा इस पर, यह कहा गया, अंग्रेजों का नियंत्रण होगा। और साथ ही साथ यह भी कहा गया कि ये कुर्रन जिला भी है, पिशनी जिला भी है, तो कुर्रन और पिशनी जिले हैं, सिबरी जिले हैं, इन सब का प्रशासनिक अधिकार भी हमारे पास में होगा। इन सब के बदले याकूब को क्या मिलेगा? याकूब को, इन सब के बदले याकूब को क्या मिलेगा भाई? याकूब को राजशाही तो मिली गई। वास्तविक रूप में ये अंग्रेजों का टट्टू बन के रह गया। इनको कहा गया कि आपको छह लाख रुपए वार्षिक मिलेंगे, छह लाख रुपए वार्षिक पेंशन मिलेगी और आपके राज्य को सुरक्षा प्रदान करी जाएगी। सुरक्षा और कौन प्रदान करेगा? अंग्रेज, स्वाभाविक सी बात है। अब ये जो संधि हुई ये पूरी तरीके से ब्रिटिशर्स के पक्ष में हुई। यहां पर अंग्रेज हावी हुए, लेकिन अफगानिस्तान तो अफगानिस्तान था, अफगानिस्तान में फिर विद्रोह हो गया। इस संधि को तमाम सारे अफगानी जनता ने बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं किया, असंतोष फैल गया। और जब असंतोष फैल गया तो सितंबर अठारह में, सितंबर अठारह में, सितंबर अठारह में काबुल में हुआ विद्रोह। काबुल में जन विद्रोह हो गया कि ये नहीं स्वीकार होगा, ये नहीं चलेगा। और इस जन विद्रोह ने क्या किया, जो रेजिडेंट बैठाया गया था ब्रिटिश रेजिडेंट, उस ब्रिटिश रेजिडेंट की हत्या कर दी। ब्रिटिश रेजिडेंट की क्या कर दी इन्होंने, ब्रिटिश रेजिडेंट की हत्या कर दी। चूकते नहीं थे, जरा सा विद्रोह किया, मार मुर खत्म कर देते तुरंत। तो ब्रिटिश रेजिडेंट की हत्या कर दी यहां पर। और जब ब्रिटिश रेजिडेंट की हत्या कर दी तो अंग्रेज जो है वो फिर से एक बार काबुल की जनता पर हावी हो गए और बुरी तरीके से विद्रोह को क्या कर दिया गया, विद्रोह को दबा दिया गया, दबा दिया। और जब अब की बार विद्रोह को दबाया तो अंग्रेजों के हाथ में काबुल और कांधार दोनों आ गया। इसके बाद काबुल भी अंग्रेजों के हाथ में आ गया और कांधार भी अंग्रेजों के हाथ में आ गया। हालांकि कांधार और काबुल दोनों ही अफगानिस्तान के हिस्से हैं, लेकिन इस पर डायरेक्ट नियंत्रण जो है वो ब्रिटिशर्स का हो गया। याकूब को, ये जो याकूब महोदय थे, इस विद्रोह के बाद याकूब को कैद कर लिया गया। याकूब को बंदी बना करके, बंदी बनाकर, बंदी बनाकर देहरादून भेज दिया। देहरादून कि भैया आप तो देहरादून निकल लो अब, तो इसको बंदी बना करके देहरादून निकला दिया। अब इसके बाद क्या हुआ, आगे चल करके 1880 में लिटन जो है वो वापस चला गया। 1880 में लिटन जो है ये अफगान ब्रिटेन वापस चले गए, रिजाइन कर दिया इन्होंने, ब्रिटेन वापस चले गए। और लिटन के बाद जो है, जो भारत में गवर्नर जनरल बन करके आया वो हुए रिपन, लॉर्ड रिपन। और रिपन जो थे ये थे उदारवादी, ये कौन थे? ये बहुत ही शांत स्वभाव के थे, ये उदारवादी थे, ये ज्यादा कुछ परेशान नहीं करते थे किसी को। तो ये उदारवादी चरित्र के रिपन जो है वो यहां पर बैठ गए, गवर्नर जनरल बन करके बैठ गए। अब जब ये गवर्नर जनरल बने, उदारवादी रिपन जब गवर्नर जनरल बने, तो इन्होंने, इनके समय में एक घटना घटित हुई कि जो दोस्त अली था ना, दोस्त, दोस्त मोहम्मद जो था, दोस्त मोहम्मद, दोस्त मोहम्मद का बड़ा बेटा था अफ-, अफजल खान। इनके समय में घटना घटित हुई, दोस्त मोहम्मद का, मोहम्मद का बड़ा बेटा इसका नाम था अफजल खान, अफजल खान। इस अफजल खान का एक बेटा था अब्दुल रहमान, अब्दुल रहमान। ये रशिया की कैद में था, रूस की कैद में। ये रूस की कैद में चला गया था युद्धों के दौरान, जब बीच में युद्ध हुए थे। और अब जो, जब ये रिपन यहां पर आए तो उस दौरान ये किसी तरीके से अफगानिस्तान की सीमा में पहुंचने में कामयाब हो गया। और जब अब्दुल रहमान अफगानिस्तान की सीमा में पहुंचा तो उसने स्वयं को जो है वहां का, अ, जो अमीर है वो घोषित किया, अमीर घोषित किया, अपने आप को घोषित किया स्वयं को। और जब इसने स्वयं को अमीर घोषित किया तो रिपन ने इसको अफगानिस्तान का अमीर एक्सेप्ट कर लिया कि ठीक है भाई बन जा तू भी। तो ये भी मतलब बहुत नॉर्मल नीति का पालन करते थे। और इस तरीके से ये द्वितीय अफगान युद्ध जो है वो समाप्त हो गया। अब जो तृतीय अफगान युद्ध हुआ है उसका बहुत छोटा सा कारण है, उसलिए उसको बहुत ज्यादा पढ़ने की आवश्यकता भी नहीं है। अगर हम देखेंगे तृतीय अफगान युद्ध के बारे में, तृतीय अफगान युद्ध ये हुआ है 1919 से 1921 के बीच में, उन्नीस सौ इक्कीस, उन्नीस में शुरू हुआ और 21 में खत्म ही कर दिया गया। अब इसमें क्या हुआ, सेकेंड युद्ध के बाद सब कुछ सब कुछ चीजें ठीक ठाक चल रही थी, लेकिन ब्रिटेन को एक हमेशा दिक्कत रहती थी कि कहीं, मतलब ब्रिटेन को रशिया के आक्रमण का हमेशा खतरा रहता था। बाकी सब चीजें ठीक था, अफगानिस्तान पे ठीक ठाक नियंत्रण चल रहा था, सब चीजें ठीक थी। इसी दौरान अठारह सौ चौरासी में अफगानिस्तान का एक जगह है मर्व, उस पर जो है रशिया ने कब्जा कर लिया। अठारह सौ पिचासी में पंजदेह एक जगह थी, वहां पर रशिया ने कब्जा कर लिया। तो अंग्रेजों को लगा कि यार ये तो बढ़ते चले आ रहे हैं फिर से, और जब ये इनको लगा कि बढ़ते चले आ रहे हैं तो आ, कुछ समय बाद जो है जब स्थिति गंभीर हुई तो रशिया ने बीच बचाव फिर किया और बीच बचाव करके एक दर्रा, जुल्फिकार दर्रा था, उस जुल्फिकार दर्रे को अफगानिस्तान को दे दिया। अफगानिस्तान शांत हो गया और एक समय लगा कि चलो सब मामला फिर से ठीक हो गया। लेकिन आगे चल करके अठारह सौ पंचानवे में एक बार फिर से ही सारे नाटक शुरू हो गए। फिर से अफगानिस्तान, फिर से जो है रशिया को का खतरा जो है ब्रिटेन को लगने लगा।
लेकिन अब क्या हुआ कि 1907 के आसपास रशिया और ब्रिटेन में अंतर्राष्ट्रीय संधि हो गई, उसकी वजह से यहाँ पर युद्ध टल गया। तो बार बार स्थिति बनती बिगड़ती रही। लेकिन वास्तविक रूप में तृतीय युद्ध कब शुरू हुआ? वास्तविक रूप में तृतीय युद्ध तब शुरू हुआ जब अफगानिस्तान का जो उस समय नवाब था अमीर हबीबुल्ला, अमीर हबीबुल्ला, हबीबुल्ला उस समय अफगानिस्तान का ये अमीर था, ये बहकावे में आ गया। ये बहकावे में किसके आ गया? आप देखिए 1919 का समय हो रहा है, सेकंड वर्ल्ड, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रहा है, और इसने जो है जर्मनी के बहकावे में आकर के एक दुस्साहस कर दिया। जर्मनी के बहकावे में आकर के इसने भारत की सीमा पर आक्रमण कर दिया, भारतीय सीमा पर आक्रमण कर दिया। और इसी आक्रमण से ही जो है वो तृतीय कह सकते हैं कि आंग्ल अफगान जो युद्ध है वो शुरू हुए। ठीक है, तृतीय आंग्ल अफगान युद्ध इसी की वजह से शुरू हुए। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जर्मनी द्वारा जब ये भड़काए गए तो उन्होंने वहाँ पर आक्रमण कर दिया। लेकिन इस आक्रमण में इस अमीर हबीबुल्ला को सफलता मिली क्या? नहीं, असफल हो गया। और जब ये असफल हो गए तो इनको दबा दिया गया। बाद में 1921 में, 1921 में अफगानिस्तान और आ, आ, जो ब्रिटिश इंडिया था उस समय, British India, British India, India और अफगानिस्तान, ठीक है, इनके दोनों के बीच में क्या हो गई? शांति समझौता हो गया। संधि हुई, इसमें शांति समझौता हो गया, शांति समझौता। और ये शांति समझौता जो है वो स्थायी शांति समझौता हुआ, मतलब इसके बाद किसी तरीके का अफगानिस्तान ने कोई कुकृत्य नहीं किया जिसकी वजह से अंग्रेजों को कोई दिक्कत आती। अंग्रेजों के दृष्टिकोण से ये कोई कुकृत्य नहीं था। हाँ, जब हबीबुल्ला ने इस तरीके की हरकत करी तो हबीबुल्ला मारा गया, उसके बाद अनामुल्ला शासक बना, उसी के साथ में बाद में शांति समझौते हो गए। तो ये तीसरा आंग्ल अफगान युद्ध था। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि तीनों आंग्ल अफगान युद्ध के दौरान आपने सारी चीजें ध्यान से सुनी होंगी, क्योंकि इस दौरान मैंने आपसे किसी प्रकार की बातचीत नहीं करी है, चर्चा नहीं करी है, क्योंकि अगर चर्चा करता तो ये टॉपिक बहुत ज्यादा जो है वो खराब हो जाता था, इस वजह से हमने चर्चा नहीं करी। काबुल में ब्रिटिश रेजिडेंट का अधि, अधिकार हो गया, अफगानिस्तान की विदेश नीति पर उसका नियंत्रण हो गया। हाँ, ये सब चीजें तो चली, ये सब तो चीजें ठीक है भाई। सारी बातें सबको समझ में आई कि नहीं आई?
बात बात जो है वो सारी समझ में आ गई सभी को, किसी को कोई दिक्कत? तो ये था हमारा जो है आंग्ल अफगान युद्ध, जो कि मैंने आपको दिखा दिया। अब अफगानिस्तान से भी संबंध देख लिया आपने, नेपाल से भी संबंध देख लिया, बर्मा से भी संबंध देख लिया, और भारत में जो अलग अलग राज्यों के संबंध थे वो तो हमने बताया ही। तो जो अंग्रेजों का प्रचार प्रसार था वो सब अच्छी तरीके से हो गया है। आई होप कि आपको दूसरा जो यूनिट है ये अच्छी तरीके से क्लियर हो गया होगा। दूसरे यूनिट को लेकर के अब किसी के मन में कोई संदेह तो नहीं है? किसी के मन में दूसरे यूनिट को लेकर के कोई संदेह? दूसरा यूनिट में बहुत सारी चीजें हमने पढ़ी हैं, बहुत बहुत सारे। आज 25वां लेसन है जब हम यहां पर पढ़ रहे हैं। लगातार एक सांस में हमने सारी चीजें यहां पर पढ़ ली हैं क्योंकि ये थोड़ी लेंदी सेशन था। इसके अब आपको नोट्स मिल जाएंगे, पीडीएफ मिल जाएगा आपको, virad dubey जीरो वन ये टेलीग्राम है, इसमें जुड़ जाइए। अपने विचारों को व्यक्त कर सकते हैं आप हमारे साथ में इंस्टाग्राम पे या फेसबुक पे। फिर से मैं दोहरा देता हूं कि लास्ट डेट कल है, इसलिए एडमिशन कल को, कल का इंतजार ना करो, जिसको लेना है वो आज ही ले ले। कोड का इस्तेमाल कर लें Virad live, V I R A D L I V E, तुरंत, और इस बैच में एडमिशन लेकर के आप अपना जो है कार्यक्रम जो है वो आगे बढ़ा सकते हैं। इंस्टाग्राम में जुड़ने के लिए इसको स्कैन करिए, टेलीग्राम में जुड़ने के लिए इसको स्कैन करिए, फेसबुक में सर्च करिए virad dubey जीरो वन, या फिर आप हर जगह virad dubey जीरो वन के नाम से हमें सर्च कर सकते हैं और आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। चलिए आज के सत्र में इतना ही। आपका समय शुभ हो। मुलाकात करेंगे कल फिर शाम साढ़े पांच बजे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।